नमस्कार इंडिया वोर्च देख रहे हैं आपके साथ मैं हूं स्वीटे दिक्षे रुक करेंगे उत्रकंट की खबरों की और पिया मोदी के द्वारे को लेकर जागे इश्वेर धाम में सुरक्षा व्यवस्ता कड़ी कर दी गई है और रादे की धाम में 48 घंटे पहले से ही बाहरी वैक्टियों के प्रवेश को बंद कर दिया गया साती धाम के शारों तरफ सुरक्षा का कड़ा घेरा बना दिया गया है सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि परवेश करेंगे क्योंकि पूजा अचना यहां पर करेंगे तो उसके बार यह कहा जा सकता है कि जाग्रिश्व भागवान सीव यहां पर रहते हैं पिराजमानों यहां पर रहता है भगवान भूले के परदी प्यम की आस्ता के से चुपी नहीं है क्योंकि लगाता है अचला के करेंगे पादती कुंड में भी उजाएंगे और उसके बाद यहां पर जिस प्रकार से जागेश भावाइस जागेश्व भागवाइस जागेश्व धां इंडियावाइस टेम पहुंचई है जागेजसवर्दाम में जहां पर प्धार मंतृ बर्फोंड नेंद्र मोड्या ए यहां पर जागेजसवर्दाम में बारमंति नेंद्र मोड्यी शोक्षे सिह जो इसी पुझाषणा भी हां तो यहां पर हम लोगों पुजारियों की और से तैयारी है ग्यार ब्रहमन जो है मीन द्वार जो बगवान जागरस्वर जी का है गेड है वहां पर स्वस्ति वातर न के द्वारा जो है प्रदान मत्र जी का स्वाधत किया जाएगा उसके बाद जोत्र लिए जागरस्वर महादीब में 57 मिनट का पूजन करीब नमसम पांच-साथ मिनट या नो मिनट के आसप पूजन है इस विंतफु के दर्सन होने है उसके बाद look to do त्हीं में ह Giast Right महामिंट जी आगी जी का उतनी करेंगे परदान मत्रूंट जी और फिर क्वाहरगान के दहरतार जी के परूग्रम और प्रेटरक सल में भी बड़ा अंतर मिलेगा और बड़ी खुशी हो रही है हम लोगों को आने वाले सिम्हें में बड़ा बेनिफिर्ट हुगा है स्थानी लोगों को और ब्यविशाई को जो लोग बाहर जाए करके काम करते थे तो मुझे ये लगता है कि हमारे स्थानी लोग यहां पर अपना स्वेंग रोजगार कर सकते हैं और जो बिरोजगारी का आलम होता है वो ख़तम हो सकता है और स्थानी लोगों को रोजगार के औसर बढ़ेंगे और भगबान जोतिलिंग जागिस्तुर जी के धाम में प्रधान नित्जी का आगमन है और खुशी है स्तानी लोगों को भी और छेतर के समस्त छेतर वासियों को भी बड़ी खुशी है कि हमारे छेतर हम्हारी प्रधम बार यहां पर जागरेस्वरogenा कर दाला में भरार मारेव बिलाज़क्र मुझा तो जागरल के मैं होने के कामए बगवान जागरत्रम had performer आपर राजुमान है तो भगवान जोत लेगे जागरल महादेप यहां पर आत्प जो सर्ण। पूजन करते हैं और भक्तों की निश्ची नहीं मनुकामना पूरी होती है और फिर भगवान जग्जागी स्वर्जी के दरूब धनिवात के लिए उन आते हैं यह थे दाश्र भड़ी जिनका साथ्टों पर कहना है कि कर फूजाजना करेंगे और थीक हमारे सामना अब देश सकते हैं कि यहां कर दाम का मंदिर है तो मुख्या दाम का मंदिर है पांचो मंदिर यहां पर जाना पूजा होती है इसी में क्या सकते हैं कि अनिक सेक्णों हजारों सिवली यहां पर भी पाये जाते हैं और यहीं पर कल भगवा क्या सकते हैं कि प्रधान मंत्री नरेद नमोदी का आने से इस छेत्र का दिधार्मिक प्रेटन है और बढ़ीगा और जो रोज़कार के और सोथ होंगे उस प्र प्रधान मंत्री नरेद मोदी की 12 अक्टूबर की कुमायों में जनसबा होनी जा रही है बता दे कि जिसको लेकर भाजपा की तयार यह देश हो चुकी कि प्रधान मंतरी कारेले ने मंगलवार 10 अक्टूबर को एक बयान में बताये कि पी А. 12 अक्टूबर को सुबह करीब साड़े आठ बची पे थोड़ा गर्जे लेके जोलिंग कोंग पहुचेंगे जनसबा को लेकर तेयारिया तेस हो चुकी है बार अक्टूबर को कुमाओं में जनसबा है जिसको लेकर तेयारिया यहां पे शुरू हो रही है और एसे में बतारी गुरुबार को पहुचेंगे पियमोदी सुबे सवेरे वहां पर प्रस्तान करेंगे और जनसबा को भी संबोदित करेंगे तैयारिया काफी दिनों से की जा रही थी और इसे में अब अपने चरम पर तैयारी नज़र आ रही है तुशार गुपता जारा जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं तुशार तैयारिया कैसे चल रही है अब ही क्या देख पा रहे हैं आप तुशार आवाज मिल पा रही है दुवारे जोड़ने की कोशिश करेंगे तुशार को लेकिन बता रही कि प्रधान मन्त्री पहुंश रहे हैं गुरुवार को है काफि संख्या में लोग आएंगे उनको सुनने के लिए काफ़ी उस साहित ना सेफकार करता वलकि मां के जनता भी नसर आ रही है क्योंकि प्रधान मंत्री का काफ़ी दिनों बाद यह उत्रा खंड दौरा है और ऐसे में एक एक चीज को जाचा और पढखा जा रहा है ताकि कोई भी कमी इसमें ना दिखाई पड़े ऐसे में बता दे इससे पहले हम इश्चा भी गई थे तो उन्होंने यहां पर कारकर्टाओं के साथ बैटिक भी की थी और जीद का मंत्र भी दी आता है एक बर फिर से तुशार हमारे साथ जुड़ चुके हैं तुशार क्या तैयारिया चल रही है कितनी पूरी हो चुके है कितनी बाकी है क् ठैक वहाख में पुलिक तैयार है प्रडाल मंदी लिया और तोरहिपे है तमाम थार्या अब पर्देश के कार्यकर्टा बड़िक भार से जाहे है और नज्टा करते है तो यह कंदो यह तो यह पी तार्वठी'M तो परदानमंत्री यहां पहुचे थे और पदीनात के दो धाम है वहां पर उनों के दशन के पर और उसके बार चौरीब तो अब परदानमंत्री नरेंदर बोदी आ रहे हैं ऐसे में क्यों मनब कहा जा सकता है कि सवगात इस बार फिर मिलने जा रही है करीब 4200 करोड की यह पूरी सवगात उत्राकंड को दुबारा मिलने का रही है जिसमें साथा योजना है क्योंकि मानस्खंड बनना है क्योंकि जाजिशपर भाम भी इसमें संदर्य करण मैं ऐसे में पहली सिष्ट है इसे में सवगात है वो दी जा सकते और मुस्यमंत्री कुष्ण सिंधामी ने रिए इसाप्ता है कि तूरिजम को लेकर आप बलावा मिल सकता है परदानमंत्री अधर बहुत बाद बाद मंत्री ने रिए इस दौरे को लेकर कि आप एक सुमाओ के चेतर में इस बार जो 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 जना रहे है या पिकास तारे हैं वो देखने को मिल से सुछ तारे आज बजे परदानमंत्री उपहरागाड के परवत पारवती आप जाजाए जो पा पारवागाड के अधर गुजी जाह पहुचेंगे यहां पर आई पीड़ीटी साथ-चाथ चाह जाए जो आर्मी जो बॉडर फोले से साथ-चाह जो जो वहां के इस बाद बाद बॉकल के लिए इस तरह सो प्रदार मंत्री लगातार आप बदार कर रहे है कि जो लोकल प्र क्यांबार चाहिए जो दो जो लुन फॉड़ीपाल से जुरदा है कि दुझाए जो जो झो रूंडिखार को बाद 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 मंत्री वहां पर बारा वजे और मंत्री अलमोरा जिलेकर जागेश्वार भाम पहुचेंगे और यहां पर आप पूझा अच्छा ना करेंगे और अगर गुरुवार की सुभे प्रिधानमंत्री पहुच जाएंगे देव फूमी में तुशार आप चुकि धरातल पे इस वक्त बारिक नसर रखे हुए हैं हर एक चीज की परक करें किस अगेश्वार यह इकितनी बाकी है और कितनी होनी है इन सवर जो परकै और रिपोर्टिंग है आपकी उस में आपने क्या देखा जनता के अंदर किस तरे को उस्था नसर आ रहा है कारकरता हूं में उस्था cels'o है बेंब एक उस तरी मिस्था जो यहाई न सरा हrau रहा है परदेश की जंता भी परदान मंत्री के लिए स्वागत किया जा सकता है जंसबाद के बहुत बड़ी जंसबाओं आपकर करेंगे ऐसे में जोश है कि फोरा गड़ के अंदर वह साफ तौर तर मज़र आ रहा है कि जंता का परदान मंत्री को बेजने के लिए काफी इसका में है में उससे में जो लोग है है और परदान मंत्री को बखवाने से जुनने आ रहे हैं एसे में जो जंता है तौर देखने के लिए काफी इसकाफ है और उनके जो अ सब्सक्राइब करने वाल है क्या रात्री विष्ट्राम करने वाल है क्या रात्री विष्ट्राम करने वाल है क्या रात्री विष्ट्राम करने विष्ट्राम करने वाल है क्या रात्री विष्ट्राम करने वाल है सिदार्ट मीनन का मेक्स अस्पताल में उपचार चल रहा है वही कंटेनर चाल को हास्तों के बाद मौके से फरार हो गया जिसके फिलाल पुलिस तलाश कर रही है प्रदेश में निकाय चुनाव चलने की संभावना है पांच दिसम्बर को समाप्त हो रही है निकायों का कारेकाल उसके बाद निकायों की कमान अधिकारियों के हाथ में होगी तो निकाय चुनाव यहाँ पे चलने की संभावने चुताए चारी है पांध दिसम्मर को समाप्त हो रहा है निकायों का कारेकाल और ऐसे में बता दे कि यह उसके बाद कमान जो है वो अधिकारियों की हात में होगी यह जायनकारी निकल के सामने आ रही है तो निकाय चुनाव टल जाएंगे निकाय चुनाव के टलने की संभावना यहां पर जाहि यह 5 दिसम्मर के वो तारिक है जब कारेकाल यहां पर खतम हो रही है निकायों की और ऐसे में कहा यह जा रहा है कि अधिकारियों के हात में इसको स्वापा जाएगा अधिकारी जो है इसकी कमान लेंगे तो निकायों की कमान अधिकारियों के हात में होगी यह जानकारी अब आप तक पहुंचा रही है प्रदेश में निकायो चुनाव चलनी की समभावना जताई जा रही है और ऐसे में आपको बता रही है कि 5 देसंबर को समाप्त हो रहा है निकायो का कारेकाल अधिकारी अपने हात में निकायो की कमाल लेंगे ये जानकारी निकल के सामने आ रही हो चुट रखन से प्रदेश में निकायों चुनाओ चनली की संभावना चुताई जा रही है पाद दिसम्बर को समाब्ध हो रहा है निकायों का कारेकाल ऐसे में आपको बता दे कि अधिकारी जो है अपने हाथों में कमान लेंगे निकायों की पाद इस संबर को समाप्त हो रहा है निकायों का कारिकाल और निकायों का कारिकाल खतम हो जाएगा ऐसे में कहाई जारा है कि निकायों की कमान अधिकारियों के हाथ में उसके बाद दी जाएगी अवनीश प्रेमी इसी खबर पर जारा जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं अवनीश इखबर निकल के सामने आ रही है कि टेलेंगे निकाय चुनाओ देखें निची तरपर सुटी क्योंकि अभी आयोग की किसी तरह की कोई तयारी नहीं है और नगर निकाय के जो कारिकार है वो पांच दिसंबर को समा पूरा है और अक्टूबर आदा बीच चुका है तो ऐसे में जो तयारियां की जाने चाहिए ती वो कहीं से कहीं सख दिखाई नहीं दे रही इस द्र menu आवना यह है कि 5 दिसंबर का जो कारिकार समा पूरा है उससे पहले निकाय के तुनाओ समभव नहीं है और कहा ये भी जा रहा है कि सरकार अब जो आयोग है वो लोगस्पा चुनाओ के बाद ही नगर निकाये के चुनाओ कराएगा और उसकी तयारी उसके बाद होगी दूसरा यह कि पांच दिसम्बर को जो कारिकास समाफ हो रहा है तो निश्चित तोर पर जो अधिकारी है जिले के अधिकारे उनके पास रिजल की कमान आ जाएगी और जो चुनाओं है उन लोग सबाद चुनाओं के बाद होंगे ऐसी तम्हावना पिलार जो आयों की तैयारी ही है और बताने की कहा यह जा रहे हैं कि लोग सबाद चुनाओं के बाद ही निकाय चुनाओं हो सकते हैं खबर में आगे बढ़ते हैं दहरादोन आटियों ने ट्रैफिक विवस्ता को सुचारू रखने और स्कूल जाने वाले बच्चों की सुरक्षा को देखते हुए आटियों ने स्कूल वैन वेरिफिकेशन ड्राइव चलाया है जिसमें सभी वैन संचाल को के संचाले समंदी कागस और वैन को चेक किया गया रादे के जुस्पी वैन में किसी प्रकार की कोई भी कमी मिली उसे सभी जरूरी चीजों को पूरा करने के लिए कुछ निन का वक्त दिया गया साथी खास तोर पर फर्स्टेंट किट और फायर एक्स्टेवी शर के संबंद में सभी चाल को क कि इसकूलों का टाइम एक ही ऐसा होता है जड़ बज़े दो बज़े एक ही साथ घेर सारी गारिया निकलते हैं तो बाकी समस्यां कुछ हर्टक कम भी हुए हम भी कोसिस कर रहे हैं ड्राइवरों को बता रहे हैं कि जाम नहीं लगाना है साइड में गारी लगाना आपको है और बच्चों की सिफ्टी पो अस्पेसल द्यान अपरज़ना पर अपर अपरे हैं कर्णप्राग में मेरी माती मेरा देश्च कारिकरम का शुभारम हो रहा है बतादे के विदायक अनेल नोटिया ने शुभारम किया है वहीं ब्लॉक सबागर में आयुचित कारिकरम में ब् में 30 अगस तक चलेगा और कहा है कि कारिकरम का उदेश्य वीर सपूतों को असाधी के मौके पर याद करना है साथी कहा है कि कारिकरम में पतिबाद करने वाले महिला मंगल दल उपोस्ट में पर इच्विन देका समानत किया गया है इस कारिकरम में आज के हमारी चांड चराणवी गाउस वाह से जो मित्ती मेरी मार्ट की किता है जो इकतित की थी उसका आज सारे लोगों ने मिल करके एक कलश में उसको इस्तापित किया और अब यह अम्रित प्रस्श हमारा जो है इस्तित राजी के लिप जाएगा जो मेरा मेर्टी, मेरा देश का कारिकरम था हमारा बहुती सपल कारिकरम रहा है जो कि आज हमारे मोधी जी का neska पते ग्राम पंच्यातों से लेकर पिकास कंड़ों से लेकर राजदानी में जो अमरी सरोबर्ब वाटिका बनना है उसका उत्ते से यही था कि हर गाउं से थोड़ा-थोड़ा मिटी है परते गाउं से जाना है जो कि हमारे बीर साइद हुए है उनके लिए एक अच्छा सा अमरी सरोबर्ब बनना है उत्राखन के जागेश्वर धाम में पीम मोदी के आगमन की तैयारी पूरी हो चुकी और धाम सजाने का काम चल रहा है बता दे किसी धाम में पीम मोदी भगवान भोले के जाकरत स्वेरूप की पूझा अर्चना करेंगे और जागेश्वर धाम दारूल वन की तलहटी पर जह खबर भी दोड़ा गड़ से हैं इंदरी इंदर सेंग बलदिया स्पोर्ट से स्टेडिया में प्रधान मंत्री नरेद वोडी च würd साइबूथ यह प्रधान मंत्री के तरफ राजव के जं फ्रवकार आन पर्यूर्शनाओ की सागात् वि दिट adher column अिए इंडिय वाइज के सब्सक्राइब करें जन्ता को संभूधित करें लिए साल जन्सबार इस जन्सबार की तैयारिया है यहां पर पहले से ही तिनों सब्सक्राइब करें लिए और सामने पुरा स्टेडियम है यहां इसी स्टेडियम में भारी जन्सबा को प्रधान मंतिर नेंदर मोधित करेंगे प्रधार के इस जन्सबार में आकर पधान तरिनेंद्र मोधि आगा में लोक्सवा चुलाओ को लेकर वेकसंदेज रहना चाहते हैं कि जुबाय विंद्ध बिश्ट की उजड़ा बनाई गई गया उजज्ये के लिए और राज्ये के यह कैसे कि जन्सबार में विकार्ज के पर दोटाफ के लिए और सबकी सब्सक्राइब कर आएंगे तो अपने त्वारे से राच्चे वास्यों के लिए निस्त्रीमान जन्पदों के लिए फिलाल के लिए देभूमे समचार में इतना ही कब लगतार जा रही है देखते रहें इंडिया वाइस